तो आज हम बना रहे हैं देसी गुलाब का सरवत जिसमें मैंने यहां पर देसी गुलाब ले रखे हैं यह देखिए चीनी ले रखी है यह मैंने यहां पर एक चुकुंदर को इस तरह से घिसकर के ले रखा है एक नीबू केसर तो यहां पर मैंने एक बॉल में पानी ले रखा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यह जो गुलाब के पत्ते हैं इनको हम तोड़ करके इसके अंदर डाल देंगे तो सारे पत्ते हम इसके अंदर डाल देंगे सबसे पहले हम इन पत्तों को बहुत अच्छे से धो लेते हैं ये धुले हुए पत्ते मैं इस बरतन में डाल दूँगी ये देखे दोने के बाद जो भी थोड़ा बहुत गंदगी रह जाएगी वो हमारे इस पानी में आ जाती है अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसी के अंदर हम डाल देंगे ये ये चुकुंदर यहां मैंने 250 ग्राम गुलाब के पत्ते लिए हैं तो 50 ग्राम मैंने चुकुंदर का इस्तेमाल किया है अब इसको हम पकाएंगे सबसे पहले अब इसको हम गैस पे रखेंगे गैस अन करके इसे उबलने देंगे उबालते बग्त हम इस पे ढखकन लगा देंगे गुलाब का जो भी फ्लेवर है वो हमारे पानी के अंदर ही रहेगा चलिए इसे उबलने देते हैं एक बार खोल के चेक करेंगे इसको यह देखे कलर अब इसे ढखक करके रखेंगे और गैस को बंद कर देंगे और कम से कम इसे 20 मिनट तक हम इसी तरह इसे ढखक करके रखना है और उसके बाद हम इसे खोलेंगे जब यह थोड़ा ठंडा हो जाएगा खोल के चेक कर लेते हैं यह देखे कितना सुंदर कलर आया है हमारा सबसे पहले हम इसे चानेंगे और चानने के बाद जो यह बची हुई लीफ है इसे मिक्सी के जार में डाल करके पीस करके बापस से हम चान करके इसी में डाल देंगे तो चलिए चान लेते हैं इसको चान लेते हैं इसको अब जो यह बचा हुआ है इसे मिक्सी के जार में डाल करके पीष लेंगे, यह मिक्सी के जार में डाल लिया, थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे, यह हमने यहाँ पर पीष लिया, यह देखिए, पीष करके तयार हो गया, अब एक बरतन में हम इसको छाल लेंगे, तो यह जो हमें पीस के रखा था इसको हम छाल लेते बापस हैं अच्छे से चाल लेंगे इसको इसे बचे हुए को किसी भी पौदे में आप डाल सकते हैं यह बहुत अच्छी खाद बन जाएगी अब जिस बरतन में हमने गुलाब के पत्ते उबाले थे उसी के अंदर हम यह सारा डा और इसे उबालेंगे इसको हम तब तक उबालेंगे जब तक कि यह चाशनी हमारी घूल करके थोड़ा सा गाड़ा नहीं हो जाता तब तक हम इसको उबालेंगे चली उबलने देते हैं इसको अब हम इसके अंदर डाल देंगे यह केसर थोड़ा सा केसर से क्या होगा और अच्छा कलर आएगा इसके अंदर और साथी में डाल लूँगे इसमें वन फोर्ट गुलाब जल अब इसे हम ढखकर के रख देंगे और दो मिनट के लिए उबालेंगे उसके बाद इसे हम बंद कर देंगे और इसको ढखका रहने देंगे दो मिनट हम इसे उबाल चुके अब गैस को बंद कर देंगे और इसे इसी तरह से ठंडा होने देंगे क्योंकि चाशनी जो है ठंडी हो जाएगी तो वो गाड़ी हो जाएगी तो हम इसे जादा नहीं पकाएंगे वरना वो बहुत जादा गाड़ी हो जाएगी तो इसे बंद करके जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे खोलेंगे ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसे हमने इतना उबाला कि ये इस तरह का रह गया हमको इसको इसी तरह का बनाना है और अब हम इसमें डाल देंगे ये एक चम्मच नीवु का रस चलिए सर्फ कर लेते हैं इसको आपको जैसे पसंद हो आप इसे बना करके पी सकते हैं अब हम इसमें डाल देंगे ये पानी और डाल देंगे हम इसमें थोड़ा सा काला नमक अगर आपको पसंद है तो आप डालिए और अगर आप इसे दूद में डाल करके पीना चाहें तो दूद में डाल करके भी पी सकते हैं अब यह ठंडा हो चुका है कोई भी ऐसी बोतल आपके पास खाली पड़ियो कांच की उसे अच्छे से साफ करिए और उसके बाद उसमें भर के रख दीजिए यह काफी समय तक चलेगा अगर आप इसे फ्रीज में भर के रखेंगे तो यह सालबर तक भी चल सकता है हमने इसके अंदर किसी भी तरह के कलर का कोई इस्तेमाल नहीं किया है हमने सिर्फ इसके अंदर ताजे गुलाब लिये थे और चुकुंदर लिया था और आपने देखा था जब मैंसे चुकुंदर के साथ उबाला था तो चुकुंदर का पूरा कलर निकल चुका था तो यह हमें उससे मिला है तो किसी भी color के जरुवत नहीं पड़ती हमें गुलाब के शरुवत को बनाने के लिए आप चाहें इसके अंदर तो थोड़ा से गुलाब जल डाल सकते हैं केवड़ा डाल सकते हैं नहीं तो आप इसे ऐसे भी enjoy कर सकते हैं आपकी मर्जी है ये निकाल लिया के पानी तयार करते हैं तो आप उस तरह का इस्तेमाल करिए तो यह वो लोग भी पी सकते हैं जो चीनी नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं यह जो डाइविटिक वाले हैं जो शुगर इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं इसको गुड के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं तो यह आप ग अंदर खतम कर लीजिए ताजी चीज ताजी ही होती है उमीद है आपको पसंद आएगा और आप बना करके देखेंगे आपका मेरा चानल देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत चाहिए